PUBG Mobile 2, हो सकता है कि इसी week release हो जाए बात करते हैं TK Daily episode number 1 के अंदर PUBG Mobile के latest updates के बारे में Welcome back to the channel guys, मेरा नाम है Dishant और आप लोग देख रहे हो TK Daily इंटरनेट का एक लौता ऐसा show जहां पर एक gamer यानि कि मैं देता हैं दूसरे gamer को यानि कि आप लोगों को best game updates शुरू करते हैं TK Daily episode number 1 and I hope कि तुम लोगों को पता हो कि सिर्फ show के नाम में daily होने से रोज वीडियोज नहीं डालूँगा मैं PUBG Mobile, undoubtedly इंडिया की national game कहलाने लाइक है and जब से ये ban हुई है तब से कहना गलत नहीं होगा कि Indian gaming community के अंदर एक मायूसी की लहर सी दोड़ पड़ी है but we all know कि PUBG Mobile रिलीज होने के बार में जितनी भी चीज़ अपि तक सामने आई है खासकर इंडिया के अंदर वो सिर्फ leaks and rumors है और उनको हम देखकर सिर्फ अपने दिल को तसली दे सकते हैं बात करते हैं उसकी pre-registration के बारे में जो Android के लिए play store पर start हो चुगी है but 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 not in India although जो publishing company है उसका नाम है Crafton और यह एक South Korean company है बट जैसा कि हम जानते हैं कि जब इंडिया में PUBG Mobile थी तो वो Tencent के साथ collaboration में था PUBG का और अगर अब Crafton के साथ collab करके ही PUBG release होती है globally भी तो I think इंडिया में आने के बहुत solid chances है although कोई भी confirmation नहीं है इस बारे में but अगर मेरी global audience अगर मेरे international fans इस video को देख रहे है first of all hit like and तुम लोगों के लिए good news है कि तुम लोग pre-register तो कर ही सकते हो play store या फिर app store पर app store पर अभी start होना है by the way play store पर अलड़ी हो चुका है as of making this video तो अगर तुम लोग register करते हो play store पर जाकर इसको तो तुम लोगों को कुछ freebies भी मिलेंगे जसमें included है एक permanent limited vehicle skin और इस नए version का जो name है यानि की new state वो काफी suggestive है game के concept के बारे में क्योंकि game set होगी 2051 में and उसी के हिसाब से weaponry और vehicles बगारा होंगे काफी futuristic से दिखने वाले grenades हैं guns हैं और trailer के अंदर जो car दिखाई है न वो भी आसा लग रहा है कि Tesla का को फ्यूचर model होगा and सबसे cool मुझे यह बद लगी कि drones भी use कर सकते हैं हम अपने दुश्मनों पर निगाह रखने के लिए but don't worry ऐसा निये कि gameplay mechanics के अंदर बहुत drastic changes कर दी गए है अगर तुम लोगों ने कभी भी PUBG Mobile खेली है थोड़ा सा भी familiar हो game के basic concept के साथ तो तुम लोग इस game को भी easily खेल लोगे जैसा कि मैंने वीडियो की starting में ही बोला था कि इस week ही release हो चती है ऐसे leaks सामने आये हैं although कुछ confirmed नहीं है और नहीं PUBG Mobile की तरफ से कुछ confirmation आये release date के बारे में but let's keep our fingers crossed and I wish कि इस week release हो जाए at least globally, internationally तो release होई जाए so that India में release होने के chances भी और जादा बढ़ जाएंगे and India की release date भी इसी वज़े से और पास आ सकती है so PUBG Mobile के बारे में जितने भी updates थे अभी तक वो मैंने सब आपको दे दी है but PUBG Mobile के बारे में बात करें और India के अंदर 4G के बारे में बात ना करें और जो पोस्टर रिलीज किया है अगर हम उसकी माने तो weapons के नाम पर हमें गंज भी मिल सकती है unlike जो single-player campaign mode था 4G का जो significance है वो at least इंडिया के अंदर एक गेम से कई जाद है गेम के साथ एक patriotism वा एंगल भी बहुत strongly जोड़ रखा है और पीजे अगर तुम लोगों को याद होगा तो ऐसी भी काफी सारी news सामने आई थी proper जो mainstream media होता है उन new challenge के उपर कि battle royale games जो है खास कर PUBG mobile कैसे बच्चों को बिगाड रही है और उनके अंदर aggression और ऐसे negative emotions लेकर आ रही है क्योंकि इन games के अंदर खून खराबा होता है तो मेरे ख्याल से ये सारे factors है इस decision के पीछे कि हम game के अंदर सिर्फ melee weapons रखेंगे या फिर punch यूज कर सकते हो आप बस but finally इस 5v5 team deathmatch mode के अंदर हम लोग firearms यूज कर सकेंगे में से कुछ भी purchase करना हो जैसे कि playstation 4, xbox या फिर ये जो wallpaper मैंने use किया पीछे उन सब के affiliate links भी description में मिल जाएंगे मिलते हैं कि वीडियो में तब तक के लिए आदियो